तो दोस्तों हमने चूहे फंसाने के लिए एक बुक टाइप की आती है लक्ष्मण रेखा, वो रखा था। तो देखते भाई Result क्या है उसका, क्योंकि भाई रात हमने रख दिया था, चूहे बहुत परेशान कर रहे थे। एक तो मिट्टी वाले में से हमने भगा दिया था, तो उसमें से पांच मरे थे, बट कचरा वगैरह जमाया हुआ था इस साइड में कोने में, तो उसे मैंने हटा दिया भाई। ईंट वगैरह रखी हुई थी वहाँ पे, तो मैं हटा दिया उस जगह पे। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे और फिट फाट होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है भाई, बहुत ज़्यादा ही मज़ा आने वाला है भाई। हमारे loft में कुछ चूहे अभी भी बाकी थे जो भाई रात का रात आते थे, उसे मैंने आज दिन में देखा और उसके लिए भाई क्या ट्रैप हम लगाते हैं उसे फंसाने के लिए और उसे पकड़ने के लिए, वो आप लोग ज़रूर वीडियो में देखें और उसका Result भी आप लोग देखें भाई, Result भी आएगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में और बेल आइकन के ऑल बटन को दबा दें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप लोग भी अपने loft के चूहे ऐसे पकड़ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम आ चुके हैं loft के अंदर और भाई अभी ये रात रात का समय है, ये देखें, और ये हमारे लाइट लगे हुए हैं जिसके कारण पता नहीं चल रहा है, बट अभी रात का टाइम है और रात के टाइम पे हम लोग आए हैं भाई कुछ चूहे को पकड़ने के लिए कुछ उपाय रखने। तो भाई आज हमने दिन में देखा कि भाई चूहे हैं, जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले ही भाई मिट्टी के हमने जो बनाए हुए थे तो उसमें से तो सारे चूहे को भगा दिए, पांच पीस मरे भी थे उसमें, और भाई उसके पेरेंट्स जो थे तो वो भाग चुके थे। तो भाई उसमें उसे मैंने आज भी देखा है और दिन में आज loft में देखा भाई कि ये इस साइड में बहुत सारा कचरा वगैरह जमाया हुआ था इस साइड में कोने में, तो उसे मैंने हटा दिया भाई। ईंट वगैरह रखी हुई थी वहाँ पे, तो मैं हटा दिया उस जगह पे। तो हम क्या लेकर आए भाई, क्योंकि ये दवा वगैरह रखते थे तो ये नहीं मरता था, ये खाता ही नहीं था, ये चूहा बहुत चालाक था। तो उसके लिए भाई हम लेकर आए हैं ये, ये देखिए आप लोग, ये लक्ष्मण रेखा, ये बुक टाइप की होती है, ये हम लेकर आए हैं। और भाई आप लोगों को जल्द ही इसका Result भी मिलेगा और क्या Result मिलता है ये भी आप लोग ज़रूर देखें। भाई ये चूहे के लिए बहुत बेस्ट है, चूहे जैसे ही इसमें जाते हैं वो फंस जाते हैं। तो आप लोग Result का इंतज़ार करें और वीडियो पे कम से कम भाई एक लाइक और comment ज़रूर कर दें। तो भाई आप लोगों को Result भी दिखाएंगे। तो चलिए हम, क्योंकि इसी होकर रास्ता है तो इसके नीचे हम रखेंगे दोस्तों।
इसी के नीचे रखेंगे भाई। और इस साइड से भी जाता है चूहा, और इसके अंदर रख कर ये ईंट से इसका मुंह बंद कर देंगे क्योंकि हमारे कबूतर अंदर ना जाए। तो चलिए भाई आप लोग Result देखें। ये हम इसके नीचे रख चुके हैं उसको और इसे बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे कबूतर नहीं जाएंगे अंदर। और इस रास्ते से भी चूहे आ जा सकते हैं। तो कम से कम भाई एक लाइक ज़रूर कर दे, देखते हैं क्या होता है। तो देखते भाई Result क्या है उसका, क्योंकि भाई रात हमने रख दिया था, चूहे बहुत परेशान कर रहे थे। एक तो मिट्टी वाले में से हमने भगा दिया था तो उसमें से पांच मरे थे, बट उसके पेरेंट्स जो थे बार बार आ रहे थे, परेशान कर रहे थे। तो देखते हैं, ये तो चूहा का खदान है दोस्तों। ये देखे भाई, एक दो तीन चार, एक ये पाँच और ये एक छः है। छः पीस है, किस तरीके से फंसे हुए हैं ये देखिए दोस्तों। मैंने सोचा भी नहीं था कि भाई इतने चूहे होंगे इसमें, मैं तो सिर्फ इसको देख रहा था भाई, और इत, और इतने सारे हैं ये देखिए दोस्तों। मैं तो सोच भी नहीं सकता भाई, मैं सिर्फ कल इसको देखा था और मैंने सोचा कि भाई वो आ रहे हैं वापस, तो इसके लिए कुछ उपाय किया जाए, क्योंकि हम दवा वगैरह रख रहे थे तो ये खा नहीं रहे थे, बच जा रहे थे। और ये देखिए भाई, इसके तो पूरे परिवार ही है भाई। ये देखिए, अल्लाह, बहुत सारे हैं। मैं तो सोचा कि सिर्फ एक है, इसकी वजह से मैंने रखा था, सिर्फ एक की वजह से। ये तो इतने सारे हैं अभी भी भाई, पांच पीस बच्चे हैं अभी, फिर पांच पीस बच्चे हैं। इतने सारे चूहे आते कहाँ से भाई, पता नहीं। तो भाई कम से कम वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में। अब लग रहा है कि हमारे कबूतर महफूज रहेंगे दोस्तों, फिर हम रात में देखेंगे डालकर ये। इसके लिए भाई मैंने ये सौ रुपये का ये खर्च किया, क्योंकि ये दावा खा नहीं रहे थे। ये सौ रुपये का मैंने ये खर्च किया। लक्ष्मण रेखा बुक टाइप की आती है, ये देखिए कितने सारे चिपके हुए हैं, अभी भी सब जिंदे हैं। ये मर चुका है और एक ये मर चुका है, नहीं वो भी जिंदा है, सबके सब जिंदे हैं। ये देखें, सिर्फ एक बड़ा वाला मर चुका है। इतने सारे आते कहाँ से भाई, और ये कबूतर loft में। तो चलिए भाई मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।